ब्रह्मांड क्या है? इसका निर्माण कब, कहां और कैसे हुआ? ब्रह्मांड से संबंधित इन प्रश्नों के वैज्ञानिकीय उत्तर का अध्ययन करना कॉस्मोलॉजी कहलाता है। कॉस्मोलॉजी के अनुसार हमारा ब्रह्मांड समय और स्थान के आयामों के ढांचे में उपस्थित सभी प्रकार के पदार्थ, तरंग और ऊर्जा का संरचनात्मक इकाई है। समय के एक आयाम और स्थान के तीन आयामों के साथ हमारा ब्रह्मांड चार आयामी है। बिग बैंग के साथ शून्य से शुरू होकर समय और स्थान अपने आयामों में लगातार फैलते जा रहा है। इस फैलाव का कारण निर्वात स्थान में उपस्थित रहस्यमयी गुण श्याम ऊर्जा है।